आज रात को खाना के लिए बहुत लेट हो गया था क्योंकि हम सभी लोग बाहर गए हुए थे और मैं अभी जस्ट लौटी ही थी तो देखा सभी लोग भूखे हैं। और मुझे ना टिफ़िन बना के तैयार करना था तोसी के पापा के लिए, क्योंकि रात का जो खाना है ना वो इस समय घर पे नहीं खा पाते हैं, बहुत लेट आते हैं तो उनके लिए टिफ़िन जाता है। तो भाई बहुत टाइम हो गया था तो मैंने कहा क्यों ना आज इस ट्रिक से बिना प्याज लहसुन के ये aalu ki sabji बनाई जाए। झटपट से बन के तैयार हो जाती है। बिना प्याज लहसुन की इसलिए बना रही हूँ क्योंकि नवरात्रि चल रही है तो बहुत सारे लोगों के यहाँ प्याज लहसुन नहीं खाया जाता है। फिलहाल मेरा तो नहीं चल पाता है, मुझे तो प्याज लहसुन की रोज़ाना कुछ ना कुछ रेसिपी बनानी होती है, लेकिन जिनके यहाँ प्याज लहसुन नहीं खपता है वो इस तरीके से ये सब्ज़ी ज़रूर बनाएँ। और जिनके यहाँ खपता है उनसे भी मैं पर्सनली बोलूँगी कि ये सब्ज़ी ज़रूर बनाएँ। बिना प्याज लहसुन की भी इतनी कमाल की बनती है, मेरे दोनों बच्चे तो इस सब्ज़ी के दीवाने रहते हैं। बिल्कुल टेस्ट ऐसा आएगा जैसे भंडारे में जो सब्ज़ी खाते हैं ना, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा। और झटपट से बन के तैयार हो जानी है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पर मैंने चार पाँच आलू ले लिए हैं, कच्चे आलू जिनको अच्छे से धो लिया था। यहाँ पर आलूओं को बहुत अच्छे से धोना, मसल मसल के धोना बहुत ज़रूरी है ताकि बिल्कुल भी उसमें डस्ट वगैरह ना रहे। और यहाँ पर मैंने तीन टमाटर ले लिए थे, टमाटर को आधे आधे भागों में कट कर लिया, दो हरी मिर्ची ले ली थी, मिर्च में चीरा लगा लिया है। और अब हम यहाँ पर ले रहे हैं हरा धनिया। तो धनिया मैं यहाँ पे आपको ये दिखा रही हूँ कि मेरे पास जो है धनिया वो डंठल वाली है और बहुत ही अच्छी खुशबूदार धनिया है। तो मैं क्या करूँगी, डंठल समेत ही धनिया को कट कर लूँगी। डंठल मत फेंका करिए, डंठल में बहुत अच्छी खुशबू होती है जो सब्जी के टेस्ट को बढ़ा देती है। चलिए फटाफट से मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल से इसमें मसाले जाएंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर करके धनिया पाउडर, साथ में एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर। बिल्कुल बेसिक मसाले हैं जो हमारे मसालदानी में रहते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी आपसे प्यारी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको आज की ये aalu ki sabji की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपको पर्सनली बोल रही हूँ, इतनी अच्छी लगेगी, इतनी अच्छी लगेगी, बस एक बार ट्राई ज़रूर कर लेना। वैसे अच्छी ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, बट प्लीज़ अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। अब हम क्या करेंगे, इस मसाले में थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक पतला सा घोल बना करके तैयार कर लेंगे। सब्जी में सूखे मसाले की जगह अगर आप घोल बना करके इसमें डालते हैं, यूज़ करते हैं तो सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मसाला बहुत अच्छे से भुन जाता है। अब यहाँ पर हम फ्लेवर देने वाले हैं भंडारे वाला। आपने जब भी भंडारे में सब्जी खाई होगी एक अलग ही टेस्ट रहता है, मतलब इतना अच्छा लगता है कि बस खाते जाओ। और ना उसमें प्याज रहता है ना उसमें लहसुन रहता है, तो वो टेस्ट आता कैसे है? वो टेस्ट आता है इन खड़े मसाले से। तो मसाले में हम क्या-क्या डाल रहे हैं, पाँच छः काली मिर्चें, एक चम्मच साबुत धनिया, एक बड़ी इलायची और आधा टुकड़ा जावित्री का। जावित्री थोड़ी कम ही डालनी है, अगर ना हो तो आप कोई बात नहीं है, जावित्री को स्किप भी कर सकते हैं। भंडारे में थोड़ा सा लौंग भी डाली जाती है, आज मेरे पास लौंग थी नहीं, वरना दो लौंग भी आप इसमें डाल दीजिएगा। इन सभी मसालों को क्या करना है, दरदरा कूट लेना है, क्रश कर लेना है, मतलब बारीक नहीं करना है, दरदरा रखना है, ताकि जो ये मोटे-मोटे से कण है ना, जब खाने में आते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं सब्जी में, बिल्कुल भंडारे वाला टेस्ट आता है। तो ये है भंडारे वाली सब्जी का सीक्रेट। तो बस मसाले को हमने कूट लिया है, अब सारी तैयारी हमारी हो चुकी है। अब देखिएगा मिनटों में सब्जी बनके तैयार होगी, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक प्रेशर कुकर, इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे जीरा, साथ में दो तेज पत्ता। अब यहाँ पर हमने जो मसाले कूट के रखे हुए थे इन मसाले को हम डाल देंगे और ये जो हमने घोल बनाया था ना, इस घोल को डाल देंगे। अब बस मसाले को हमें क्या करना है, बढ़िया से भूनना है। लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि यहाँ पर प्याज लहसुन का तो इस्तेमाल है नहीं, डायरेक्टली हम मसाले को भून रहे हैं, तो आपको बीच-बीच में जैसी ड्राई हो जाए ना मसाला, थोड़ा सा पानी ऐड करना होगा। हल्का हल्का पानी डालते हुए मसाले को भूनना है, वरना जो मसाले हैं वो तले पर लगेंगे, चिपकेंगे, ठीक है। तो लगभग यहाँ पर मैंने दो तीन मिनट तक मसाले को भून लिया है। अभी हमें पूरी तरह नहीं भूनना है, लगभग हल्का सा भूना है दो तीन मिनट तक। अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने हरा धनिया काट के रखा था ना, उस धनिया को डाल देंगे। तो इस तरह से जब हम धनिया को डालते हैं, मसाले के साथ ही डाल करके भूनते हैं, तो जो हरे धनिया की खुशबू और फ्लेवर है सब्जी में बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और सब्जी का जो स्वाद है वो कई गुना बढ़ जाता है। तो बस इसमें हमने दो हरी मिर्चें भी डाल दी हैं जो चीरा लगा के रखे थे। चीरा इसलिए लगाए हैं ताकि हरी मिर्च के अंदर जो इसका रस है वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और मिर्च खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो ये देख सकते हैं थोड़ा सा ड्राई हो गया था मसाला, तो मैंने इसमें फिर से थोड़ा सा पानी ऐड किया और वापस से इसकी हम बढ़िया से भुनाई करेंगे। तो लगभग दो तीन मिनट का समय और लगा और जो मसाला है वो बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं कटे हुए टमाटर। तो यहाँ पर मैंने टमाटर को बड़े-बड़े टुकड़ों में इसलिए काटा है क्योंकि सब्जी बनाते समय हमें इसमें एक दो सीटियाँ एक्स्ट्रा दिलानी है, तो जो टमाटर है वो अपने आप ही गल जाएंगे। तो ज़्यादा छोटे टुकड़े में काटने की ज़रूरत नहीं है। अब जो आलू हमने यहाँ पे धो के रखे थे उनको हमें डालना है। अब आपके माइंड में तुरंत ही एक चीज़ आ रही होगी कि रक्षा आपने आलूओं को छीला क्यों नहीं। तो देखिए यहाँ पर आपकी चॉइस है, आप चाहे तो आलू को छील सकते हैं, लेकिन अगर आपने भंडारे वगैरह में सब्जी खाई हो तो वहाँ पर आलू को छीला नहीं जाता है, सीधे उबाल करके मैश करके डाल देते हैं, ठीक है। तो मेरे घर पे भी मेरे मम्मी पापा को छिलके वाले aalu ki sabji बहुत पसंद है। तो यहाँ पर प्लीज़ आप नेगेटिव कमेंट मत करिएगा। मैंने अच्छे से आलूओं को वॉश कर लिया है, आप बेफिक्र होकर के आलू को छील सकते हैं। और अगर आपको अभी नहीं छीलना है तो बाद में भी मैं आपको बता दूंगी कि कब किस स्टेज पर आप आलूओं को छील सकते हैं। तो मैं यहाँ पर काम भी बहुत आसान कर रही हूँ। बड़े-बड़े आलू थे, आप छोटे भी ले सकते हैं, मीडियम साइज़ की भी ले सकते हैं, जो भी हो, बस उसी हिसाब से सीटियाँ आपको दिलानी होगी। तो अब बस हमने क्या किया, आलूओं को भी डाल करके अच्छे से मिक्स किया और इसमें लगभग आधा ग्लास के करीब पानी डाल दिया है। अब इसमें हम ढक्कन करेंगे बंद और कम से कम चार सीटियाँ मीडियम फ्लेम पर आने देंगे। बड़े आलू हैं इसलिए मैं चार सीटियाँ आने दे रही हूँ, लेकिन धीमी आंच पर दिलाएंगे ना सीटी मीडियम फ्लेम पर तो आलू बहुत अच्छे से पक जाएंगे। हाई फ्लेम पर आप पाँच छः सीटियाँ भी दिला देंगे तो बहुत टाइम लेते हैं आलू पकने में।
और अगर छोटे साइज़ के आलू डाले हैं तो आपको बस दो सीटियाँ ही दिलानी है। तो चार पाँच सीटियाँ दिलाने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था और प्रेशर निकलने तक इंतज़ार किया था। तो लगभग पाँच मिनट करीब लगा था, प्रेशर निकल चुका है कुकर का। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको सब्जी को खोलते ही चेक ये करना है कि जो हमारे आलू हैं वो अच्छे से पके या नहीं। तो उसके लिए आलू को ले करके उसमें एक चाकू गपा करके देखनी है या एक टूथपिक गपा करके देखनी है। अगर आराम से जा रही है, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि आलू अच्छे से गल चुके हैं। तो बिल्कुल परफेक्टली हमारे आलू गल चुके हैं। अब यहाँ पर आप दो तरीके से आलूओं को तोड़ सकते हैं। आप चाहे तो करछली में वहीं के वहीं आलू को इस तरह से तोड़ सकते हैं या हल्का सा पुश कर सकते हैं मैसर से, तो भी उसके टुकड़े हो जाएंगे, जैसे उबले आलू को हाथों से तोड़ते हैं। या आप चाहे तो आलू को एक एक इस तरह से लीजिए और चाकू की मदद से जितने छोटे टुकड़े करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मतलब दोनों ही आपके पास ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है, मैश भी कर सकते हैं। अब मैंने आपसे बोला था ना कि छिलके अलग कब करेंगे, तो आप चाहे तो यहीं पर एक एक आलू को उठा करके छिलके अलग कर सकते हैं या इस तरह से काट दीजिए और एक एक करके छिलका अलग कर लीजिए। बहुत ही आसानी से छिलका अलग हो जाएगा। तो मैंने एक आलू के छिलके अलग करके आपको दिखा दिए हैं, बाकी के मैं छिलके अलग नहीं करूंगी क्योंकि मुझे भी छिलके वाले aalu ki sabji बहुत पसंद है। गांव में पहले हमारी दादी नानी छीला नहीं करती थी, ऐसी बनाती थी, बड़े ही ज़बरदस्त सब्जी लगती थी। आजकल तो बहुत ज़्यादा मतलब ध्यान देते हैं, छिलका अलग कर देते हैं, जबकि छिलके में विटामिन मिनरल्स बहुत सारे पोषक तत्व मिल जाते हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बनाइए बनाइए, अपनी अपनी चॉइस है, बट मैं बना रही हूँ, सो इसमें कॉम्प्लीमेंट मत करिएगा। अब क्या करेंगे, इसका ढक्कन रख देंगे। अब हमें लगाना नहीं है ढक्कन, और दो तीन मिनट के लिए हम इसको हाई फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे सब्जी को। तो इससे क्या होगा, जो आलू हमने काटे हैं ना उसमें भी बढ़िया से रस लग जाएगा, अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो सब्जी तो हमारी कंप्लीट है, लेकिन हम इसमें एक स्पेशल तड़का देंगे जिससे सब्जी में कलर भी आएगा और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। वो तड़का लगाना है आपको देसी घी से। इतनी बढ़िया खुशबू आएगी कि सब्जी की पूरी खुशबू घर में फैल जाएगी और टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। इसमें हमने दो चम्मच देसी घी ले लिया है, इसमें हींग डालेंगे, थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं, कलर के लिए है ये सिर्फ, और तुरंत ही इस तड़का को हम सब्जी के ऊपर डाल देंगे। तो इससे कलर भी बहुत ज़बरदस्त आ जाएगा और खाने का जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाएगा। तो लीजिए, बिल्कुल तैयार हो चुकी है हमारी झटपट बनने वाली बिना प्याज लहसुन की आलू tamatar ki sabji. नवरात्रि चल रही है, नौमी अष्टमी पर माता रानी को भोग भी लगता है, कन्या भोज होता है, तब भी हम लोग बिना प्याज लहसुन की बनाते हैं। तो आप नवरात्रि में भी बना सकते हैं और बाकी तो ये सब्जी ऐसी है कभी भी आप बना सकते हैं। टेस्ट बिल्कुल भंडारे जैसा आएगा, मतलब जैसी मैंने बनाई इतनी तेज़ खुशबू आ रही थी कि घर वाले इंतज़ार कर रहे थे कि कब मम्मी की सब्जी बन जाए और कब हम खाएं। तो भाई मैं तो फ़िलहाल अभी इसका टिफ़िन लगाऊंगी, बच्चों को नीचे देने जाऊंगी सब्जी, मेरे यहाँ तो खमने ही खमने वाली है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करना, पर्सनली बोल रही हूँ, एक बार ट्राई ज़रूर करना। आप खुद मुझसे कहेंगे कि रक्षा ये तरीका तो बड़ा ही आसान है, ना हमें आलू उबालना पड़ा, ना काटने का कोई झंझट है, कोई टाइम ही नहीं लगना है, झटपट से बन के तैयार हो जानी है। तो I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।